हेलो जैन दोस्तों, मैं राहुल सिंह, Rahul WiFi Study में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। फ्रेंड्स, आज पाँच फरवरी है और पाँच फरवरी 2022 को आपको पता होगा आज एक विशेष तिथि का जो है अवसर है, यानी आपको पता होगा आज बसंत पंचमी है और बसंत पंचमी को आप सभी लोगों को, सभी हमारे व्यूअर को बहुत ढेर सारी शुभकामनाएँ। अब हम खबरों में आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे लेखपाल भर्ती को लेकर के, यूपी ट्रिपल एस सी की अन्य भर्तियों को लेकर के, साथ में एसएससी को लेकर के और महत्वपूर्ण खबर हाई कोर्ट नई भर्ती ग्रुप सी और डी के संबंध में। बात की जाएगी लखनऊ परीक्षा को लेकर के, लखनऊ विश्वविद्यालय की सेमेस्टर एग्जामिनेशन को लेकर के और एनटीपीसी जो घमासान मचा हुआ है उसको लेकर के। कितने लोगों ने अभी तक क्वेरी किया है, कितने लोगों ने अभी तक एनटीपीसी एग्जाम रिजल्ट को लेकर के क्वेश्चन किया है रेल मंत्रालय से, सब चीज़ें बात की जाएगी इस वीडियो के अंतर्गत। आप अंत तक इस वीडियो में बने रहिएगा। चैनल पर नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकॉन की घंटी प्रेस कर लें ताकि ऐसे तमाम महत्वपूर्ण खबर जो आपके लिए उपयोगी हो, जरूरी हो, एक प्रतियोगी छात्र के लिए जरूरी हो और उपयोगी हो, सबसे पहले आपके मोबाइल हेडसेट पर Rahul WiFi Study के माध्यम से पहुँचा जा सके। ओके, चलिए अब हम लोग बात करेंगे यूपी ट्रिपल एस सी के बारे में। यूपी ट्रिपल एस सी को लेकर के अगर बात किया जाए तो मुझे लगता है कि पिछले एक महीने से ज़्यादा का समय बीत चुका है। यूपी ट्रिपल एस सी ने और कोई रिजल्ट को लेकर के अभी भी इंफॉर्मेशन नहीं दे रहा है। यूपी ट्रिपल एस सी ने काफ़ी दिनों के बाद डीबी टेस्ट को लेकर के इंफॉर्मेशन जारी किया था। आपको पता होगा विज्ञापन संख्या चार परीक्षा दो हज़ार उन्नीस के संबंध यानी एक हज़ार चार सौ तीन पदों के लिए जूनियर असिस्टेंट की भर्ती की परीक्षा को लेकर के। यूपी ट्रिपल एस सी का आपको पता होगा अभी कुछ ही दिनों पर लगभग 19 से 20 भर्तियां अभी भी यूपी ट्रिपल एस सी में फंसी हुई हैं और हज़ारों पदों के लिए लाखों युवाओं का भविष्य अभी भी दांव पे लगा हुआ है। लेकिन यूपी ट्रिपल एस सी अपनी कार्यप्रणाली, अपनी जो उसकी जो उसकी कहा जाए जो कार्यशैली है वो निश्चित तौर पर बहुत ज़्यादा युवाओं को परेशान कर रही है। और यूपी ट्रिपल एस सी निश्चित तौर पर जिस प्रकार से प्रदेश में सबसे ज़्यादा भर्तियों का दारोमदार उसके ऊपर है, एक दायित्व है, उसका निर्वहन सही तरीके से नहीं कर पा रहा। अब यूपी ट्रिपल एस सी में जैसा कि आप लोग जानते हैं प्रदेश में विधानसभा चुनाव की स्थितियां अभी भी जोरों पर हैं और यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण चीज़ जो है कल लेखपाल भर्ती की प्रक्रिया को लेकर के सब कुछ जो है प्रक्रिया जो थी वो समाप्त हो चुकी है, यानी चार फरवरी मोडिफिकेशन का भी लास्ट डेट था और सभी अभ्यर्थियों ने जिनका भी कहीं कुछ गड़बड़ी हुई थी फॉर्म में वो कल तक सही कर सकते थे और जिन्होंने नहीं किया होगा तो उनको आगे उस चीज़ को लेकर के सामना करना ही पड़ेगा। तो लेखपाल भर्ती की प्रक्रियाएं अब फाइनली तौर पर पूरा हो चुकी हैं और बात किया जाए आपको पता होगा अब जो वेरिफिकेशन है, जी हाँ, फॉर्म का जो वेरिफिकेशन है वो शुरू हो चुका है। लेखपाल भर्ती जिन्होंने आवेदन किया है, है ना, तो आप सभी लोगों के अप्लीकेशन का वेरिफिकेशन शुरू कर दिया गया है आयोग की तरफ से। और यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण चीज़ यही है कि लेखपाल भर्ती परीक्षा आखिरकार कब तक यूपी ट्रिपल एस सी करवाने वाला है, कब तक करने में करवाने में सामर्थ्य है। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये चीज़ आप भी जानते हैं कि 10 मार्च तक उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग कोई भी परीक्षा कराने में असमर्थ है, विशेष तौर पर लिखित परीक्षा, है ना, क्योंकि अभी प्रशासन का साथ यूपी ट्रिपल एस सी को नहीं मिल पाएगा। वैसे भी जब मिलता ही था तो क्या यूपी ट्रिपल एस सी ने कितनी परीक्षाएं करा ली है। लेकिन यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण चीज़ यही है कि भर्ती विज्ञापन निकल चुके हैं। अब यूपी ट्रिपल एस सी को केवल और केवल काम करना है अपने रिजल्ट को लेकर के, एग्जामिनेशन को लेकर के। तो खबरें ये मिल रही हैं, जो वेरिफिकेशन की प्रक्रिया है वो इसी बात किया जाए, अगर बात किया जाए तो लगभग 10 से 15 दिनों में जो लेखपाल भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया भर्तियों की तरफ से किया गया है, लगभग जो खबरें मिल रही हैं कि 7 से 8 लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया हुआ है, उसका वेरिफिकेशन होने के बाद अगर बात किया जाए तो ये संभावनाएं सबसे ज़्यादा बन रही हैं कि 15 अप्रैल के बाद, ठीक है ना, 15 अप्रैल के बाद किसी भी तिथि में यूपी ट्रिपल एस सी आयोग जो है लेखपाल भर्ती को लेकर के अनाउंसमेंट कर देगा और 15 अप्रैल के बाद जो आपकी भर्ती परीक्षा है कोई एक तिथि निर्धारित कर दी जाएगी आयोग की तरफ से। आपके एग्जामिनेशन का अनाउंसमेंट जो है वो 10 मार्च के बाद किया जा सकता है। मैंने आपको बताता आ रहा हूँ कि आपको एक महीने से ज़्यादा का समय इन्फॉर्मेशन जो है अनाउंसमेंट तिथि होगी जो आपकी एग्जामिनेशन की, उससे एक महीने के ज़्यादा का समय आपको तैयारी करने को लेकर के विशेष तौर पर मिलने वाला है यूपी ट्रिपल एस सी से, जैसा कि अन्य भर्तियों में आपको देखने को मिलता है, है ना। तो ये मान के चलिए पंद्रह अप्रैल के बाद किसी भी तिथि में आयोग आपकी परीक्षा करा सकता है, क्योंकि आपको पता होगा तीन या चार अप्रैल को आपको एग्जामिनेशन जेई भर्ती को लेकर के इन्फॉर्मेशन पहले से दे दी गई है। अन्य भी जो भर्तियां हैं जिनको बात किया जाए, चाहे स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला भर्ती हो, सबसे बड़ी भर्ती जो 9212 पदों के लिए है आयोग की तरफ से स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला, तो आपको पता होगा ये भर्ती जो कोर्ट को लेकर के भी है कुछ, और कोर्ट ने आपको पता होगा ये भर्ती जो आपको माननीय उच्च न्यायालय में केस है ये कि जो अभ्यर्थी, बहुत से अभ्यर्थी ऐसे हैं जिनके पास ये एक विशेष प्रकार की इसमें योग्यता होनी ज़रूरी थी और वो शायद सभी अभ्यर्थियों के पास नहीं थी, और इसको लेकर के जो अभ्यर्थी पेट में शामिल नहीं हो पाए थे उनके पास योग्यता है, तो उन्होंने जो है माननीय उच्च न्यायालय का दरवाज़ा खटखटाया था और उनका तर्क था कि जो है कोविड का जो है समय है और सभी लोग पढ़ाई नहीं कर पाए थे, इस नाते जो है पेट में उपस्थित नहीं हो पाए, उन्होंने आवेदन नहीं किया था। तो ऐसे सभी को मौका मिले जो पेट परीक्षा में नहीं थे, जिनके पास एक योग्यता है, वो लोग ताकि ऑनलाइन आवेदन इस भर्ती को लेकर कर पाएँ। तो इस भर्ती परीक्षा में भी थोड़ी लेट लतीफ़ी अब दिख रही है।
लेकिन अब इसको लेकर के कोई भी खबरें नहीं है कि आपके एग्जामिनेशन कब तक इसको स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला को लेकर के हो सकती हैं, है ना। तो ये बात हो गई स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला परीक्षा को लेकर के। आगे हम सभी लोग बात करेंगे अब एसएससी यानी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन को लेकर के। स्टाफ सिलेक्शन कमीशन पहले से अपनी चार भर्ती परीक्षा परिणाम को लेकर के, परीक्षा तिथि को लेकर के जो है अनाउंसमेंट तो पहले ही कर चुका है और अब आपके रिजल्ट को लेकर क्या कुछ खबरें हैं मैं आपको दिखा रहा हूँ, बताना चाहता हूँ। जो स्टेटस रिपोर्ट है भर्तियों का एसएससी यानी कर्मचारी चयन आयोग का, यहाँ से यहाँ से हम सभी लोग देख सकते हैं इस महीने चार बड़े परिणाम देगा एसएससी, कर्मचारी आयोग ने जारी की स्टेटस रिपोर्ट, हम लोग यहाँ से देख सकते हैं। कर्मचारी चयन आयोग ने विभिन्न भर्ती परीक्षाओं को लेकर के अपनी स्टेटस रिपोर्ट शुक्रवार को देर शाम जारी कर दी। इसी महीने चार परीक्षाओं के विभिन्न चरणों का परिणाम घोषित किए जाएंगे। पंद्रह फरवरी को सीजीएल 2019 का अंतिम परिणाम जारी कर दिया जाएगा, है ना। उसके बाद अगर बात की जाए तो 28 फरवरी को कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल यानी सीएचएसएल एग्जाम 2019 के स्किल टेस्ट और एमटीएस 2020 के स्टाफ एग्जामिनेशन पेपर वन और जूनियर इंजीनियर 2020 एग्जाम पेपर टू का परिणाम भी एसएससी घोषित करेगा। 10 मार्च को स्टेनोग्राफर ग्रेड सी और डी एग्जाम 2019 का स्किल टेस्ट जारी होगा और 15 अप्रैल को जो सबसे बड़ी परीक्षा थी एसएससी की यानी एसएससी जीडी भर्ती को लेकर के, जिसमें सीएएफएफ, एनआईए, एसएसएफ, असम राइफल के साथ साथ अन्य हमारी सुरक्षा एजेंसियों में जो भर्तियां होती हैं जीडी की यानी जनरल ड्यूटी की जो बात किया जाए तो उसका रिजल्ट जो है वो 15 अप्रैल 2000 जो दो हज़ार इक्कीस में आपके एग्जामिनेशन हुए थे, सीबीटी एग्जाम हुए थे, 15 अप्रैल को उसका रिजल्ट जारी किया जाएगा। वहीं जबकि 30 अप्रैल को कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल सीजीएल 2020 की एग्जाम टायर वन का रिजल्ट घोषित होगा। एसएससी ने पिछले 14 परिणामों का भी हवाला दिया, जिसमें अधिकांश अपनी तिथि पर ही घोषित किए गए हैं। तो आप लोग बिल्कुल निश्चिंत रहिए और इसी तिथि पर आपके परीक्षा परिणाम जारी किए जाएंगे। तो ये तो बात हो गई है एसएससी को लेकर के। अब आप देख सकते हैं एसएससी की भर्तियों को लेकर के क्या कुछ तैयारियां हैं। एसएससी ने पूरा स्टेटस रिपोर्ट जारी कर दिया है। आगे हम सभी लोग बात करेंगे अब हाई कोर्ट नई भर्ती को लेकर के। इलाहाबाद हाई कोर्ट में आपको पता होगा पिछले कुल सा, कुछ सालों से, दो तीन सालों से 2017 और 18 के बाद इलाहाबाद हाई कोर्ट ने ग्रुप सी और डी की भर्ती नहीं की है। अब खबरें ये हैं कि दस हज़ार से ज़्यादा पदों के लिए, जी हाँ, दस हज़ार से ज़्यादा पदों के लिए प्रदेश में दीवानी न्यायालय में ग्रुप सी और डी के पदों के लिए भर्तियां का विज्ञापन 15 फरवरी के बाद किसी भी वक्त जारी किया जा सकता है। जी हाँ, 15 फरवरी के बाद अब मोस्टली ये चांसेस हैं कि 20 से 25 फरवरी तक आपका ये ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया को लेकर के एडवर्टाइजमेंट यानी विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा इलाहाबाद हाई कोर्ट भर्ती की तरफ से, भर्ती बोर्ड की तरफ से।
तो एक सबसे महत्वपूर्ण खबर ये लाखों अभ्यर्थियों के लिए कि इलाहाबाद हाई कोर्ट में दस हज़ार से ज़्यादा पदों के लिए ग्रुप सी यानी जूनियर असिस्टेंट पेड अप्रेंटिस और ग्रुप डी में आपको पता होगा कौन कौन से पद आते हैं, उसको लेकर के जो तैयारियां चल रही हैं इलाहाबाद हाई कोर्ट में कि 20 फरवरी के आसपास इसको लेकर के एडवर्टाइजमेंट जारी कर दिया जाएगा। तो जो सबसे महत्वपूर्ण खबर है और पिछले कई सालों से इस भर्ती को लेकर के युवाओं को इंतजार है और इसमें लगातार डिले होने के बाद अब ये खबरें मिल रही हैं कि वो 20 फरवरी तक आपके एडवर्टाइजमेंट को लेकर के आपको ऑफिशियली वेबसाइट पर Allahabad high court dot in पर इसके विज्ञापन को लेकर के सूचना या फिर इसके विज्ञापन को लेकर के एक बड़ी खबर आप सभी लोगों को, लाखों युवाओं को, उत्तर प्रदेश को जिसको इंतज़ार है लेखपाल हाई कोर्ट की ग्रुप सी या ग्रुप डी की भर्ती को लेकर के उनका इंतज़ार खत्म होने वाला है। तो एक बड़ी सबसे महत्वपूर्ण खबर है आज की खबरों में से कि Allahabad high court group C और ग्रुप डी की दस हज़ार पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया फरवरी के अंतिम सप्ताह तक शुरू होने के पूरे चांसेस दिख रहे हैं। ये तो बात हो गई है इलाहाबाद हाई कोर्ट नई भर्ती ग्रुप सी और डी की भर्ती को लेकर के। आगे हम सभी लोग बात करेंगे यहाँ से लखनऊ विश्वविद्यालय एग्जामिनेशन को लेकर के। जी हाँ, लखनऊ यूनिवर्सिटी यूजी के रद्द हुए सेमेस्टर एग्जाम कोविड के कारण आपके एग्जामिनेशन जो रद्द किए गए थे उसको लेकर के क्या कुछ खबरें हैं, कब आपके एग्जामिनेशन स्टार्ट होने वाले हैं, यहाँ से देख सकते हैं। ये लघु प्रशासन एग्जाम शुरू कराने से पहले कोविड की स्थिति का जायजा लेगा। क्या कुछ खबरें हैं यहाँ से देख सकते हैं हम सभी लोग। कोरोना के चलते केस कम होते ही लखनऊ यूनिवर्सिटी ने पीजी के आठ सेमेस्टर यानी आप देख सकते हैं सम सॉरी आठ सेमेस्टर को लेकर के चीज़ें दिसंबर 2021 की एग्जाम डेट दोबारा से शुरू हो रही है। एवं काम बात किया जाए पीजी के लेकर के एग्जामिनेशन जो है वो 17 फरवरी से शुरू होंगे। अब यहाँ पर अंडर ग्रेजुएट यानी यूजी के थर्ड व फिफ्थ सेमेस्टर आर्ट्स सीरीज के स्थगित हुए एग्जामिनेशन कब से शुरू कराना है, इसको लेकर के यूनिवर्सिटी ने मंथन शुरू कर दिया है और चुनाव के बाद यानी 10 मार्च के बाद आपकी ये परीक्षा शुरू कराई जा सकती है। क्या खबर है आगे देख सकते हैं। यूनिवर्सिटी प्रशासन का विचार है कि लखनऊ में 23 फरवरी को मतदान है, खत्म होने के बाद किसी भी दिन एग्जाम शुरू करा दिए जाएंगे। हालांकि इससे पूर्व कोरोना संक्रमण की स्थिति का आकलन किया जाएगा। 17 जनवरी से होने थे यूजी के सेमेस्टर एग्जामिनेशन, लेकिन आपको पता होगा कोविड के नाते जिस प्रकार से प्रदेश के साथ साथ देश में आपके राजधानी लखनऊ में विशेष तौर पर बात किया जाए कोविड को लेकर के जिस प्रकार से केसेस आ आ रहे थे उसको लेकर के ये लोग प्रशासन ने सतर्कता दिखाई और एग्जामिनेशन जो है पोस्टपोन किया। लेकिन अब खबरें ये हैं, आप देख सकते हैं पाँच मार्च तक एग्जाम पीजी और सेमेस्टर के जो तिथियाँ सत्रह फरवरी से शुरू हो रही है एग्जामिनेशन, कुछ सम सब्जेक्ट के एग्जाम इसी माह सत्रह फरवरी से शुरू होकर पाँच मार्च तक होंगे। अब खबरें यही मैं जो आपको बताना चाहता हूं कि लखनऊ विश्वविद्यालय परीक्षा विभाग का कहना है कि अभी यूनिवर्सिटी के कॉलेज छः फरवरी तक बंद हैं, जो ही पर इसे खोलने पर जो आपके एग्जामिनेशन को लेकर के कोई महत्वपूर्ण डिसीजन लिया जा सकता है। और यूजी थर्ड व फिफ्थ सेमेस्टर का एग्जामिनेशन जो है वो आपको 10 मार्च के बाद जो है किसी भी तिथि से शुरू हो सकता है। तो एक महत्वपूर्ण खबर उन बात किया जाए हज़ारों अभ्यर्थियों के लिए है जिनके एग्जामिनेशन येलो से जुड़े हुए हैं। अब उनके एग्जामिनेशन को लेकर के खबरें यही हैं कि 10 मार्च से मार्च के बाद आपके एग्जामिनेशन को लेकर के अनाउंसमेंट जो है बहुत जल्द होने वाला है। और नौ से एम कॉम मिड सेमेस्टर के एग्जामिनेशन लखनऊ यूनिवर्सिटी के कॉमर्स विभाग के बाद अब अप्लाइड इकोनॉमिक्स विभाग M com first semester twenty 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 two की मिड सेमेस्टर एग्जामिनेशन ऑनलाइन होंगे। यह एग्जाम 9 फरवरी से शुरू होंगे। एग्जाम का समय सुबह 11 से 12 और दोपहर 1 से 2 बजे के बीच रहेगा। और 9 फरवरी को बात किया जाए तो अकाउंटिंग और financial decision first industrial economics को 10 फरवरी को इंटरनेशनल ट्रेड और स्ट्रक्चरल एनालिसिस 11 फरवरी को advance economics analysis one law and practice of banking examination आपके कराए जाएंगे लखनऊ विश्वविद्यालय की तरफ से। तो आज ये लखनऊ विश्वविद्यालय के सामने खबर है। आगे हम सभी लोग बात करेंगे एनटीपीसी रिजल्ट स्कैम को लेकर के क्या कुछ खबरें हैं, कितने लोगों ने अभी तक रिव्यू दिया है, यहाँ से देखते हैं खबरें। आरआरबी की शिविर है ना, एक हज़ार तीन सौ बहत्तर एनटीपीसी परीक्षार्थियों ने की है शिकायत। ये तो बात होगी हमारे केवल केवल आरआरबी को लेकर के, प्रयागराज को लेकर के। देश भर में अब तक आ चुके हैं दो लाख से अधिक आवेदन। 25 जनवरी को प्रयाग स्टेशन के बाद हुआ था जो है हंगामा। आरआरबी ने शिकायत सुनने के लिए कोरल क्लब समेत railway institute Agra, Bundelkhand university Jhansi में संयुक्त रूप से तीन दिन शिविर लगाए हैं। यहाँ मेल और गूगल फॉर्म के माध्यम से अब तक एक हज़ार तीन सौ बहत्तर शिकायत सुझाव आए हुए हैं। इसमें फिजिकल तौर पर प्रयागराज के शिविर आठ परीक्षार्थी पहुंचे, जबकि आगरा में पाँच, झांसी में सोलह लोग पहुंचे सके। इसके अतिरिक्त गूगल फॉर्म से एक हज़ार तैंतीस तथा ईमेल से तीन सौ दस आवेदन आए हुए हैं। वहीं पूरे देश में अब तक दो लाख आवेदन आ चुके हैं। पच्चीस जनवरी को RRB NTPC CBT one परीक्षा से नाराज प्रतियोगी छात्राओं ने प्रयाग स्टेशन के पास रेलवे ट्रैक पर हंगामा किया था। अब आपको पता होगा आगे की चीज़ें क्या कुछ चीज़ें हैं। अब यहाँ से सबसे महत्वपूर्ण चीज़ ये भी है कि अप्रेंटिस कर चुके अभ्यर्थियों के लिए बीस परसेंट सीट आरक्षित। अप्रेंटिस परीक्षा प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों को आरआरबी ग्रुप डी की परीक्षा में बीस प्रतिशत पदों पर आरक्षण मिलेगा। मौजूदा भर्ती में यह नियम लागू होगा जो अभी आपके एक लाख नौ हज़ार के आसपास है। आरआरबी इलाहाबाद के चेयरमैन आर ए जमाली ने बताया है कि अप्रेंटिस एक्ट 1961 के तहत ग्रुप डी के विज्ञापित पदों का 20 परसेंट आरक्षित होगा। अप्रेंटिस की युवाओं के लिए इन्हें वरीयता दी जाएगी और इन्हें भी परीक्षा के सभी मानक पूरे करने होंगे। अगर वैकेंसी में आरक्षित 20 परसेंट पद योग्य अभ्यर्थी के न मिलने पर खाली रहते हैं तो दूसरे परीक्षार्थी या पद भर लिए जाएंगे।
रेलवे भर्ती प्रकोष्ठ उत्तर मध्य रेलवे ने अप्रेंटिस प्रशिक्षण के लिए वर्ष 2020-21 और एक हज़ार चार सौ निन्यानवे, वहीं 2021-22 में एक हज़ार छः सौ चौंसठ रिक्तियों का नोटिफिकेशन निकाला था। बीस इक्कीस के अधिकांश प्रशिक्षु विभिन्न ट्रेड में अप्रेंटिस कर रहे हैं, जबकि इक्कीस बाईस की रिक्तियों को सापेक्ष आवेदन करने वाले अब प्रशिक्षण पर भेजा जा रहा है। शुक्रवार को ओरिएंटेशन शिविर लगा है, जिसमें अभ्यर्थियों को प्रशिक्षण मिलने के बाद परीक्षा से मिलने वाली वरीयता की समस्याओं और शंकाओं का निवारण भी किया जा रहा है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण खबरें थी जो आज आपके लिए थी, पाँच फरवरी को लेकर के थी, आप तक पहुंचाई गई है Rahul WiFi Study चैनल के माध्यम से। खबर अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करिए और इस वीडियो को शेयर करिएगा। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।